अभी हम लोग जो चैप्टर पढ़ रहे हैं, जो भी inverse का जो Theory आज पढ़ रहे हैं, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है बोर्ड में। अगर क्वेश्चन नहीं आया तो आप लोग जो करना चाहिएगा अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, डिसलाइक मार दीजिए, लेकिन आप लोग पढ़िए, अगर क्वेश्चन नहीं आएगा तब बोर्ड में निश्चित तौर पर इससे क्वेश्चन आता है। पंद्रह से बीस नंबर का इससे क्वेश्चन आता है inverse से। वन का Theory पढ़ लिए थे और क्वेश्चन भी कर लिए थे, टू पॉइंट वन एक्सरसाइज का क्लियर हो गया था inverse चैप्टर का। आज इसी चैप्टर के टू पॉइंट टू का Theory पढ़ेंगे और कल इसका क्वेश्चन हम लोग करेंगे। चलिए Theory है, रिजल्ट हम टू दो को रिजल्ट बता दिए थे टू पॉइंट वन में, इसमें तीसरा का रिजल्ट आइए, रिजल्ट जो थ्री है इसमें फर्स्ट रेंज हम लोग देखेंगे किसका रेंज कहाँ तक है। चलिए जैसे हम देखते हैं कि साइन का रेंज कहाँ तक है, तो साइन का रेंज होता है माइनस पाई बाई टू से लेकर minus pi by two less than and equal to sine inverse x and sine inverse x less than by two. Sine inverse के इतने साइन का जो रेंज होता है इतना ही के अंदर में रहेगा, इसके बराबर हो जाएगा, इसके बराबर हो जाएगा, लेकिन इससे कम नहीं होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा, इसके अंदर होगा। चलिए सेकंड है माइनस पाई बाई टू से लेकर tan inverse x and pi by two आ जाइए। देखिए minus pi by two less than tan inverse x and tan inverse x less than pi by two. अब इसमें है, इसमें तो पाई बाई टू के बराबर भी हो जा रहा था, लेकिन इसमें बराबर नहीं होगा इसमें, क्योंकि यहाँ पे pi by minus pi by two के अंदर ही रहेगा, माइनस पाई बाई टू इसका मान नहीं हो सकता है, यहाँ पे पाई बाई टू इसका मान नहीं होगा, इसके अंदर में ही रहेगा। चलिए चलिए अब तीसरा का है minus pi by two less than and equal to cosec inverse x and cosec inverse x less than and equal to pi by two. देखिए ये हम लोग का तीसरा का रिजल्ट हो गया, लेकिन इसमें भी एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है जी, कॉसेक inverse एक्स जो है ये जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। देखिए इसमें फिर से समझ लीजिए, माइनस पाई बाई टू से लेकर एंड इसके बराबर भी हो सकता है साइन inverse का मान, एंड पाई बाई टू तक जाएगा, पाई बाई टू भी हो सकता है, उसके ज़्यादा नहीं होगा, इसके अंदर में ही रहेगा। यहाँ पे tan inverse में जो है माइनस पाई बाई टू माइनस पाई बाई टू भी नहीं होगा, इससे तो छोटा का बात कुछ और रहा, इस इस मतलब माइनस पाई बाई टू भी नहीं रहेगा, इसी के अंदर में रहेगा। पाई बाई टू भी नहीं रहेगा, पाई बाई टू के अंदर में ही रहेगा, इससे ज़्यादा भी नहीं रहना चाहिए। इसमें बराबर रह सकता है, इसमें भी बराबर रह सकता है। जो ये हम लोग का रिजल्ट थ्री है। हम लोग दो गो में छः गो function होता है तो इसमें तीन गो पढ़ लिए, अब तीन गो जो बाकी रहा उसको हम लोग देखते हैं। तो जीरो से लेकर कॉस inverse एक्स आइए पाई तक रहेगा। देखिए zero less than and equal to cos inverse x and cos inverse x less than and equal to pi, अर्थात कॉस inverse का मान जीरो भी रह सकता है लेकिन जीरो से कम नहीं होगा, अर्थात माइनस में नहीं जाना चाहिए कॉस का मान, इसके बराबर हो जाएगा। एंड पाई के बराबर भी हो सकता है एक सौ अस्सी, इसके बराबर भी, अर्थात पाई तो होबे करेगा, उससे कम हो जाएगा लेकिन उससे ज़्यादा नहीं होगा, इतना ही के रेंज में कॉस inverse का मान रहता है। एंड कॉट inverse का जो मान रहता है जीरो के अंदर, cot inverse x less than pi, zero less than cot inverse x and cot inverse x less than pi, इतना ही के अंदर में रहेगा, इसके बराबर नहीं रहेगा, जीरो के बराबर नहीं रह सकता है, पाई के बराबर नहीं रह सकता है, ये केवल इन दोनों के बीच में ही रहेगा। आइए यहाँ पे एक और देखिए, zero less than and equal to sec inverse x and sec inverse x less than and equal to pi, ये हम लोग का चौथा रिजल्ट हो गया। इसमें भी एक कंडीशन है, वो कंडीशन क्या है, तो जो सेक inverse एक्स जो रहा है ये वाला सेक inverse एक्स ये पाई बाई टू के बराबर नहीं रहना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे ये जीरो से स्टार्ट हो रहा था, यहाँ पे पाई बाई टू से, तो इसमें सेम जस्ट इसके उल्टे है, अर्थात यहाँ पे देखिए सेक में जो है पाई बाई टू के बराबर नहीं रहेगा, कॉसेक में जो है जीरो के बराबर नहीं रहेगा। ये एक हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं इस पर, तो ये रिजल्ट है, ये वाला जो है रिजल्ट है। यहाँ पे एग्जाम्पल में है sine inverse sine two pi by three. पहले ये देखना है कि क्वेश्चन गलत है या सही, तो क्वेश्चन गलत दिया गया है। थीटा का वैल्यू यहाँ पे देखिए कितना है, यहाँ पे रेंज में देखिए माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू या इसके बराबर भी हो सकता है, इतना ही में होना चाहिए। यहाँ पे बहुत ज़्यादा दे दिया है, अर्थात 120 दे दिया है यहाँ पे। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, पहले इसको कम करेंगे, इस थीटा को के बाद सॉल्व करेंगे। तो इसको थीटा को कम करने के लिए आ जाइए कैसे करेंगे solve, sine inverse sine टू इंटू पाई का मतलब 180 डिग्री होता है बाई थ्री साइन inverse ये हो जाएगा आपका साइन 120 डिग्री। अब 120 साइन 120 डिग्री का वैल्यू हम रख देते हैं। साइन 120 डिग्री का वैल्यू जो होता है रूट थ्री बाई टू होता है। सॉरी, यहाँ पे डायरेक्ट रखिए मान, रूट थ्री बाई टू होता है। अब रूट थ्री बाई टू होता है। अब ये हमारा यहाँ तक हम क्वेश्चन सही कर लिए, हमारा क्वेश्चन जो यहाँ पे गलत दिया गया था इसको हम क्वेश्चन को अब सही मतलब तौर पर ला लिए। अब इसको सॉल्व करेंगे, आएगा sine inverse root three by two जो होता है साइन साठ डिग्री का मान होता है, तो पाई बाई थ्री लिखेंगे इसको। अब साइन से साइन inverse हट जाएगा तो बचेगा पाई बाई थ्री, आंसर यहीं हम लोगों का हो जाएगा। ये तीसरा का एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं एक, tan inverse tan two pi by three. ये भी क्वेश्चन हम लोग गलती लिखे हैं, इसको सही करेंगे उसके बाद सॉल्व करेंगे। तो tan inverse tan two pi by three का मतलब हो गया आपका 120 डिग्री। तो टेन inverse देखिए टेन 120 डिग्री का मान जो होता है माइनस रूट थ्री होता है। अब माइनस क्यों लग गया ये आप लोग क्वेश्चन देखिए कैसे आया। जैसे ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो आप लोग पढ़े होंगे उस हिसाब से यहाँ पे माइनस लगाया गया है। यहाँ पे फोर्थ क्वाड्रेंट होता है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, इसमें all A S T C के हिसाब से हम लोग यहाँ पे चिन्ह निर्धारित करते हैं। एस ए का अर्थ हो गया ऑल, अर्थात त्रिकोणमिति में जितना भी आपका function है छः जो अथी दिया गया है साइन टैन कॉस जो छः गो रहता है उस सब जितना भी है फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो भी पड़ेगा उस सब पॉजिटिव होगा। ये जीरो डिग्री तीन सौ साठ डिग्री नाइन्टी डिग्री, यहाँ पे हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री, यहाँ पे हो जाएगा दो सौ सत्तर डिग्री। अब देखिए इसमें होगा एस से हो गया साइन, जब साइन लिखिए तो जस्ट इसके उल्टा क्या होता है कॉसेक, साइन और कॉसेक, यहाँ पे टेन, टेन और कॉट पॉजिटिव होगा, बाकी चार को जो बच रहा है वो सब निगेटिव हो जाएगा। इस अगर क्वाड्रेंट में वो अगर आया, जैसे थर्ड क्वाड्रेंट में कोई मेथी हो गया, जैसे यहीं पे देख लेते हैं एक मिनट में एग्जांपल आइए, यहाँ पे ये हो जाएगा कॉस और सेक, यहाँ पे टेन एक सौ बीस डिग्री, देखिए 120 डिग्री किस क्वाड्रेंट में पड़ रहा है, तो आपका 90 डिग्री और 180 डिग्री के बीच में 120 पड़ रहा है। तो यहाँ पे कौन कौन पॉजिटिव है, तो साइन पॉजिटिव है और कॉसेक पॉजिटिव है, और बाकी जो चार को बच रहा है वो सब निगेटिव हो जाएगा। उसमें चार में एक टेन भी आ रहा है, तो उस टेन 120 डिग्री के वैल्यू में लिखेंगे निगेटिव, यहाँ पे लगा देंगे। और जो एथी करते हैं वैल्यू जो पुट करते हैं जस्ट इसके उल्टा 120 डिग्री के उल्टा कम अर्थात आधा जो होता है 60 डिग्री, उसी के हिसाब से इसका वैल्यू रखते हैं। और जो चिन्ह लगाते हैं वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के हिसाब से लगाते हैं। ये तो समझ में आ गया होगा कि यह माइनस कहाँ से आया है, तो माइनस आपका सेकेंड क्वाड्रेंट में आने की वजह से आया है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग पढ़ चुके हैं 2.1 के थ्योरी में माइनस जब रहेगा थीटा में तो उसको हम पहले पॉजिटिव करते हैं, क्योंकि एंगल जो रहता है ये एक प्रकार यह एक एंगल ही है। एंगल जो रहता है वो कभी निगेटिव नहीं रहता है, एंगल हमेशा एंगल पॉजिटिव रहता है। आप लोग शुरू से पढ़े होंगे, अभी तक आप लोगों को निगेटिव में एंगल नहीं मिला होगा। अब आइए यहाँ पे इसको बाहर निकाल देंगे, टेन inverse रूट थ्री, अब रूट थ्री के बदले में लिख देंगे minus tan inverse tan pi by three minus pi by three, हम लोग का आंसर हो गया।